पूर्ण दोस्तों जो आज का हमारा वीडियो है इसमें जो हमारे टुट्योरियल है स्कैच अप में किसी भी ओब्जेक्ट को ग्रूप में कैसे कनवर्ट करते हैं ठीके दोस्तों अभी देखें जो मैं इसको सेलेक्ट परता हूँ देखें मेरा ये हर एक पार्ट जो है है जान देखें सब किषट अलग-अलग है ठीया कि और मैं किसी एक पार्ट के ऊपर भी कोई भी काम कर सकता हूं ठीकै दोस्तों जैसे मैं स्ट्रेज कर रहा मैं से स्ट्रेज कर रहा हूं तो कर सकता हूं जब तक मैं इसको group में अदी करता है और सब गरूप में convert नहीं कर देता है अब मैं चाहता हूं इसको ग्रूप में convert रहूं तो क्या करेंगे तो सबसे पहले complete object जो हमारा है उसको selection में लेंगे ठीक है यहां से में complete object को selection में दिया अब देखिए ठीक है आप group कर सकते हैं edit में भी यहां से जाके आप make group कर सकते हैं edit में जाके नंबर दो अप्शन आप यहां ने की विज़ाए direct shortcut भी अपना सकते हैं यहां पर make group भी कर सकते हैं ठीक है जैसे आप make group करेंगे यह group में convert हो जाएगा रहे हैं अब इसके जो चारों तरफ है ब्लू रेक्टेंगल खड़ा हो जाएगा ठीक है अब हम इसको सिरफ move कर सकते हैं ठीक है अब हम इसके जो है इसका अलग अलग पार्ट पर किसी भी काम नहीं कर सकते हैं ठीक है किसी भी पार्ट पर हम अलग से काम नहीं कर सकते हैं ठीक है क्योंकि ये complete एक object बन गया है ठीक है दोस्तों अगर हम चाहते हैं कि इस object को मैं फिर से कुछ इसमें editing करना चाहता हूं ठीक है आप इसकी जो line है वो डिल्ट कर सकते यह जो guideline है तो इसमें ग्रूप के बाद ये भी आप जब तक इसको अन ग्रूप ने करते कुछ ने कर सकती ठीक है तो चलिए मैं गवारिश को अन ग्रूप कर देता हूं अब यह क्या हो गया अभी जो हमारे पास है यह लाइन को जो guidelines है इनको मैं डिल्ट कर देता हूं यहां से और ठीक है यहां से मैं को डिल्ट कर देता हूं देखी कुछ एक जो है अगर आप चाहते हैं जो measurement है उसको भी आप डिलीट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं है कि यह मैं इसको अगता हूं यहां से इसको अगरता हूं जो भी आप अधासते साइट सारी ऑठीक दो तो देखिए अब यह complete अकेला object अब यहां पर गता उखडा इसको भी मैं हटा देता हूं यहां से select करके इसको भी remove कर देता हूं चलिए अपरी मू नहीं करते इसको इसको हम एक बहुत अच्छी जगे इसका यह स्टैचु बना देते हैं अपर ठीक है थीजिए थोड़ा सा यह तो यह स्टैचु यहाँ पर हो गया देखो अब मैं इसको जैसे रोटेट करता हूं अभी क्या है हमारे पास जो उब्जेक्ट है अलग अभी देखिया अपको दिखाता हूं देखिए यह उब्जेक्ट है ठीक है सारे के सारे अभी भी अलग है ठीक है तो चलिए मैं इसको ग्रूप में कनवर्ट कर देता हूं तो अभी इस क्या करते हैं स्लेक्ट क्लिक्ट और यह कंट्रोल इसी कर सकते हैं राइट क्लिक और में ग्रूप अब ये गुरूब में कनवर्ट हो गया आप इसको आप कहीं भी उठा के कहीं भी रख सकते हैं तो आशा करता है आपको यह वीडियो समझ आया होगा और अच्छा लगा होगा प्लीज अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और मेरी चैनल को सबस्क झाल झाल